बाप की जिन्दगी गुजर जाती है बेटों की जिन्दगी बनाने में और बेटा लिखता है My wife is my life अगर कोई आप पे पत्थर फैके तो आप उस पे फूल फैको गमले के साथ जिसे निभाना सकू ऐसा वादा नहीं करता मैं बाते अपनी उकात से जाधा नहीं करता भले ही तमन्ना है आसमान छूजाने की पर दूसरों को गिरा कर खुद बढ़ जाने की इरादा नहीं रखता एक बात बता तू इतनी अच्छी रिलेशंशिप एडवाइस देता है फिर भी सिंगल है कोच को कभी खेलते वह देखा है फिर जब वक्त दोबारा पल्टी मारेगा तब तू दिलावर को मारेगा ठीक है मैं अभी तेरी बात बात बांगेता हूँ लेकिन मैं जादा दिन तक छुपने वाला नहीं हूँ खुले मैदान में साप को मारना जादा असान है वो बिल में घुस गया हूँ तो उसके जहर से पच्छना ना मुम्किन है तुम अगर चाहो लड़ तो तुम्हें कोई भी लड़का मिल सकता है कोई भी कोई भी कोई भी कोई भी बस उसके आँके खराब होनी चाहिए दोस्ती के बाद मौबद हो सकती है लेकिन मौबद के बाद दोस्ती नहीं दवा मरने के पहले काम आती है मरने के बाद नहीं और फिर जब वक्त दुबारा पल्टी मारेगा तब तु दिलावर को मारेगा ठीक है मैं आभी तेरी बात पांगनेता हूँ लेकि मैं जादा दिन तक छुपने वाला नहीं हूँ खुले मैदान में साप को मारना जादा असान है वो बिल में घुसक्या हूँ तो उसके जहर से पचना ना मुम्किन है अब की तारिफ में क्या कहें आप हमारी चान बन गए तो ता साथी केर नि करदा चाइम सपेर नि करदा मैं ही तेरे पिछे पिछे ओनी या मैं ही तेन फोन मलो नी या मैं ही तेरे पिछे पिछे ओनी या तप अप आप, भी पहफ दो, ऐब दासक है, ऐसे लिए सोट सी, क्या रंग लाया दिल का लगाना गुंजे हवा में बिछड़े दिला दिया दुहाईयां वे बड़ी लम्बियां सी जुदाईयां अगर मैं तुझे मारतू अभी यहां दो मुंबई नहीं ले पाएगा मुंबई के ते वे जेल में बड़ी है तुम जलते रहो मैं जलाता रहूंगा अपनी नजर का ख्याल रखना मैं नजर आता रहूंगा मैं हसकर आपसे यूही कर रीबात आप न समझा हो गई फिन पातल पर साथ वह हद कर दी आपने खुलेगी मंदिर बस जित बोधी हो गई ये सब ठीक मैं दूआ करता रख से इंशालला होगी जीत फिर से वो सड़को पे खुलेगी दुकान फिर से जब निकलेंगे घर से करने काम फिर से लगेगी तब वो मंडी और बजार फिर से वो इदो और दिवाली में जो प्यार फिर से वो बच्चे जो की खेले गिरते परते रिष्चेदार परिवार जो की भार निकले घर से ये विचार मेरे मन में ऐसे मनजर मुझको दिखते सबर करना थोड़े सबके बाकी पूरे होंगे सबने अपने अपनों के साथ करना मिलके सबसे बात तेरे पचपन वाले दा कि तारिफ में क्या कहें आप हमारी जान बन गए आप हमारी जान बन गए सब कुछ महेंगा हो गया मगर मांची साथ भी एक रूमे पर रुकी हुई है पता है क्यों क्योंकि आग लगाने वालों की कीमत कभी नहीं बढ़ती है किसी को बोला नहीं न करी किसी की बुराई है जो भी है अपने दंप है पैरों में गिर के पहचान नहीं बनाई है